आपने राजसबा में देखा है कि जब बार-बार अब तक ये कहा जाता था कि सरकार डिबेट करने के लिए चर्चा करने के लिए तयार नहीं है आज सुबह बिस्नस में लिस्ट भी हुआ सप्लिमेंटरी में और उस लिस्टिंग में 176 के तहट मनिपूर के ऊपर चर्चा होगा और दोपेर होगा लीडर अफ दे हाउस भी इसमें अग्रीड है और जब चर्चा शुरू करने के समय आया जो विपक्ष आज तक मनिपूर के अलावा कुछ और बात करने के लिए तयार नहीं था इस डिस्कुर्शन में बाग लेने के लिए तयार नहीं है हमें बहुत दुख लगता है कि ऑपोसिशन जो पिछले आठ दिन से लगा थार मनिपूर के उपर चर्चा चाती ति आज मनिपूर के चर्चा जब शुरू हो रही है बाग रहे है the opposition is running away they have been demanding even under 176 the names of the opposition leaders which are found in today's list of business consists of name names of the opposition leaders and I'll for your sake recall the names John Britaas AD Singh all respected honorable members Manoj Professor Manoj Kumar Jha, Fauzia Khan, A. Raheem ji, Ranjit Ranjan, Srimati Ranjit Ranjan, G.C. Chandrasekhar ji, Fulo Devi Nettam ji and L.M. Aram Karim they're all people from the opposition who wanted it under 176 now on that very 176 we have we have agreed and included all their names because they had also asked under 176 now just to draw a distinction these are decided by the the chair and if anyone would want to ask saying why not under 267 I just want to highlight 267 is if there is such a sense of urgency yes such a sense of urgency but obviously eight days have gone people have gone to Manipur and come back they have heard people speak to them now we are meeting and talking about it wouldn't they want to speak as to what they heard in Manipur when watching Manipur is going through and sitting there anywhere else we have talked to people in camp in camp or somewhere else they have listened to some things in house उसमें, आपको क्या अभी संकोच किस वज़े से, आखिरकार आप ही तो अभी तक डिमान कर रहे थे, कि इसके उपर चर्चा होना चाहिए, पहले से हम दयार थे, अभी लिस्ट भी हो गया है, अभी नाम भी लिस्ट आउट करके, आज शुरू कर रहे हैं, अभी आने के लिए आप तयार नहीं है, इससे में मीडिया के द्वारा भारत में हर नागरिक को ये जानकारी जेना देना चाहती हूँ, विपक्ष अब तक जो मनिपूर के ऊपर, क्रोकडाइल टियर शेड कर रहे थे, ये अभी स्पष्ट हो गया है, हाँ क्रोकडाइल टियर सी थे वो, अब तक जो मनिपूर के ऊपर चिंता है तो अभी कोई रुकावत होना नहीं चाहिए, सीधा आकर चर्चा करना चाहिए था, इससे अ जैसे वो खाला श्ट पहन कर आये थे, खाला सोच है उनके मन में, उतना ही है, क्योंकि सरकार को कोई स्थान और सरकार के तरफ से मंत्रिगन को, इसमें मैं पूछना चाहती हूँ, मनिपूर अभी बहुत ही सेंसिटिव इशु है, फिर भी मैं याद दिलाना चाहिए हूँ, इससे पहले, UPA सरकार के समय, जब अल्मोस साल बर के ब्लोकेड हुआ, मनिपूर में, तब एकी रास्ता ता मनिपूर पहुँचने के लिए, उस रास्ता बंद भी हुआ, cooking gas, food, medicine, nothing reached मनिपूर, उस समय, UPA के सरकार इदर और Congress के सरकार मनिपूर में, मैं पूछना चाहती हूँ, कोई Home Minister गया, वो समय मनिपूर, अब तो हमारे माननिया, अमिट शाजी, तीन दिन मनिपूर में पूरे के पूरे थे, एक कैम्प से दूसरे कैम्प, दूसरे से तूसर कैम्प, हर कैम्प में गये, लोगों से संपर किये, बात किये, और आकर के उनको जो रिलीव तुरंथ देना, वो सब का इंतजाम भी किये, मैं पूछना चाहती हूँ, UPA से, कों सा ऐसा Home Minister ते उस समय जाने वाले, कोई नहीं गये, जादा तर शायद, in some time, a Minister of State probably went, So Manipur के उपर UPA के इतना sensitivity और care and attention giving is only political, उनका जरूर, Manipur का security, Manipur का community, हर community, सफर कर रही है उदर, उनके उपर कुछ चिंता सच मुझ हो, तो आकर बात करना चाहिए, उनके visit के द्वारा क्या उनका जानकारी मिले, वो इदर रखना चाहिए, वो ना करते हुए, politics, see politics, Manipur के उपर politics करने वाले बेरहन, UPAK में आज अपीर कर रही है, कि सच मुझ मनिपूर गए, और आकर इदर बात रखने के लिए, मोका जब मिल रही है, अब क्यों उसको उटाना नहीं चाहते हैं?